वेलकाम बैक एक बार फिर से स्वागत है आप तमाम लोगों का हमारी यूट्यूब चैनल के अंदर आए दोस्तों बात करेंगे स्वीडियो के अंदर कि पहले चरण के अंदर जो 71 सीटों पर चुनों होना है उन 71 में से जो दो सीट ए आई एम एम का जो उम्मीदवार होंगे उनके उपर फाइट करेंगे वो दो सीट जो है गुरुआ है और शेर घाटी है इन दोनों के बारे में हम लोग देखेंगे कि समीकरन क्या बन रहा है कितने मुस्लिम आबादी है कितने दलित आबादी है और किसके इनके सामने कौन-कौन उम्मिदवार है अब बीजेपी से कौन है और और महागडबंदन से कौन है किस तरीके से फाइट हो सकती है और जीतने की क्या प्रोबेबिलिटी है इन सारी चीजों को इस वीडियो के अंदर हम लोग विश्लेसन करने वाले हैं आई दोस्तों तो अखिर तक हमारे साथ रहें ताकि चीज़ें वह बहतर तरीक कर सके मायम का जो परचा हो आप मसवरूररμε जीए ने कित है जीत वह वह जद्यो की होई ती लेकिन यहां पर भी इसलिए जद्योर पक्र दो को इसलिए भी लेकर चल रहे हैं बहुत सारे लोग कुल मिलाकर ए मसरूर आलम के सामने जद्यू के तरफ से जो उमिद्वार है वह विनोद यादव जी है उनके सामने फाइट होंगे दूसरा आरजेडी यानि महागडबंदन जो है आरजेडी ने अपना केंडिड उतारा है म स्वितान सबाग के बारे में लेकिन बात करते हैं कि यहाँ पर आबादी कितनी है मुसल्मानों के अबादी अगर बात की जाए मुसलिम पॉपॉलिशन की बात की जाए तो 37% से भी जादा है यहाँ पर मुसल्मानों के आबादी 2011 के से सिंस के लेकिन बात करते हैं हम लोग दलीतों के SC की तो यहां पर 15.2% 15.2% जो है यहां पर जो आबाधी है वो है वो SC के टेगरी के है यानि कि कुल मिला कर इस तरीके से 50% से 50% से भी जारा जो है यह दोनों मिलकर हो जाते हैं अगर सही माने में जो कि गड़बंधन का फाइदा जरूर मिलने वाला है इस पार्टी के साथ गडबंधन किया है और मायवती जो है दलीतों की बड़ी नेता बड़ी लीडर मानी जाती है अब उसका effect कितना होता है यह सारे मिलकर जो है अगर ऐसा होता है यह convince कर पाएंगे वहां के लोगों को तो इसका फायदा हो देखने को मिलेगा और जीत जो है वो मसरूर के हिस्से में या उनके जोहली में जा सकते हैं इस तरीके से यहां कुल मिलाकर इस तरीके छोटा equation बनता है जो के शेरगाटी के तरफ से इस तरीके के आपको news मिल सकती है कि M.I.M. की फतह जो है वहां पर अनकरीब लहराने के तयार है उसके बाद बात करते हैं हम लोग गु जबके बीजेपी के तरफ से राजीव नंदन है जबके और महागडबंधन की तरफ से विनयादव है यहां पर भी जो है वो तीन ट्रिकोनी जो है वो फाइट होना है और यहां पर अबादी के अगर बात की जाए तो मुसलमानों के अबादी मात 13% है 13% है जबकि जो दलित कि अच्छा खासा यहां पर वोटर्स है और इसलिए यहां पर शायद एक महांजी को टिकट दिया है मायम की तरफ से इसलिए क्योंकि इनके जो वोटर्स है इनको मुखातिब कर सके और इनको अपने पाले में जो है वोट गिरवा सके अब यह देखना होगा कि मायम की यह ज जो 69 सीट बचे हैं वो मायम के साथ जो गडबंदन है वो लोग मिलकर फाइट करेंगे तो आपके कहते हैं कोमें शक्तिम जरूर बताइएगा मिलते हैं नेक्स्ट टूडियो में थैक्यू जाहिंद लव्यू